आर्थिक संकट में फंसे पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड से राहत पैकेज मिलने की राह आसान होती नजर आ रही है। सऊदी अरब और कतर ने पाकिस्तान में निवेश का फैसला किया, जिस वजह से पाकिस्तान को IMF से राहत पैकेज मिलने की संभावना मजबूत हो गई है। इस महीने के अंत में IMF के कार्यकारी बोर्ड की बैठक होनी है, जिसमें राहत पैकेज को मंजूरी का फैसला लिया जाएगा। सर, कौन-कौन मदद दे रहा है पाकिस्तान को, कितनी मदद दे रहा है?
पाकिस्तान श्रीलंका के मुकाबले ज़्यादा बेहतर ढंग से अपने कर्ज संकट को है, को संभालता दिखाई दे रहा है। हमने कल श्रीलंका पर बात की थी और श्रीलंका के दो जो बड़े क्रेडिटर हैं, जापान और और चीन, उन्होंने श्रीलंका को कोई अभी मदद देने या कर्ज से राहत देने की बात नहीं कही है। और यही वजह है कि IMF असमंजस में है कि वो श्रीलंका को बेल आउट दे के नहीं दे। लेकिन इस बात बीच पाकिस्तान ने अपनी कूटनीतिक पेशबंदी का का, का बखूबी इस्तेमाल किया है। करीब करीब दो बिलियन डॉलर की मदद कतार के वेल्थ फंड से मिल गई है, एक बिलियन डॉलर की मदद सऊदी अरब से आ गई है और एक बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट यूनाइटेड अरब अमीरात ने कई सारे सेक्टर्स में किया है। इसके अलावा डिफर्ड ऑयल फैसिलिटी का कवर दिया है सऊदी अरब ने, जो एक बिलियन डॉलर का डॉलर का कवर है, उसमें नहीं तेल के लिए पेमेंट में में आ, लंबे समय तक पेमेंट करने की सुविधा पाकिस्तान को मिलेगी। और ये जो तीन चार बिलियन डॉलर की व्यवस्था जुटा ली है पाकिस्तान ने उनतीस तारीख की बैठक से पहले, ये पाकिस्तान का पक्ष मजबूत करेगी IMF के के बोर्ड की मीटिंग में। ऐसा माना जा रहा है कि शायद उनतीस तारीख की बैठक में पाकिस्तान के लिए आ, उस पैकेज का अप्रूवल हो जाएगा। और ये माना और ये भी संकेत दिए गए पाकिस्तान की सरकार की तरफ से कि अगर ये मंजूरी हो गई तो एक हफ्ते के भीतर ये पैसा पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार में आ जाएगा।
मिल जाएगा।
और इसके बाद हमने जब ये संभावनाएं बनती देखी तो पाकिस्तान के डिफरेंट वित्तीय बाज़ारों में, अलग अलग वित्तीय बाज़ारों में थोड़ा सा थोड़ी सी बेहतरी भी हमें दिखाई दी।
हालांकि पाकिस्तान की आ, मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही। आज पाकिस्तान में नेशनल इमरजेंसी लगा दी गई, वहाँ बाढ़ की वजह से नौ सौ सैंतीस लोग की मौत हो गई, जिसमें तीन सौ तैंतालीस बच्चे हैं और करीब बताया जा रहा है कि तीन करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर, जिनके सर पर छत भी नहीं रह गई। तो ये बड़ा संकट पाकिस्तान के सामने एक और इस समय आकर खड़ा हो गया।
पाकिस्तान के पास एक और बड़ी समस्या यह है कि ये सारी सहायता जो अभी आई है और जो पाकिस्तान को IMF से पैसा मिलेगा वो भी पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार की स्थिति में थोड़ी मदद करेगा।
कर पाएगा,
करीब करीब पाकिस्तान का का फरवरी में विदेशी मुद्रा भंडार 16-17 बिलियन डॉलर के आसपास था, जो अब घट के सात बिलियन डॉलर के आसपास आकर खड़ा हो गया।
आसपास रह गया,
और अगर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें और ज़्यादा बढ़ती हैं तो पाकिस्तान को एक दो पैकेजेस की, बेल आउट पैकेजेस की और ज़रूरत होगी। और इस बीच बाढ़ के कारण, जैसा शुभम ने आपको बताया, अर्थव्यवस्था में बाकी उत्पादन गतिविधियां गतिविधियों में भी पे जो असर पड़ेगा वो पाकिस्तान की, की अर्थव्यवस्था को कमज़ोर करेगा।
इमरजेंसी और लग गई।
लेकिन कर्ज की व्यवस्था के मामले में ऐसा लगता है कि शायद IMF इस बार पाकिस्तान की बात सुन लेगा, ऐसा पाकिस्तान की सरकार की तरफ से संकेत दिया गया है।